पूरी दुनिया में इस टाइम कोरोना वाइरस फैला हुआ है दुनिया के दूसरे देशों से सीख के हमें अपनी स्ट्राटेजी बनानी है कि हम कोरोना से कैसे डील करेंगे मोटे मोटे तौर पे सब देशों के एक्सपीरियंस देखने के बाद एक चीज़ तो साफ है कि आपको कोरोना से तीन कदम आगे रहना है अगर आप सोते रहे और करोना फैल गया तो उसके बाद आप करोना को कंट्रूल नहीं कर पाएंगे अगर आप कोरोना से जो जो देश कोरोना से दो कदम आगे रहे तीन कदम आगे रहे उनोंने कोरोना को सफलता पूरवक्त कंट्रोल कर लिया इसके लिए हम सब लोगों ने मिलके मैंने कई एक्सपर्ट्स के साथ पिछले कुछ दिनों से मैं बात कर रहा हूँ कई डॉक्टर्स के साथ मैं बात कर रहा हूँ कई लोगों से बाचीत करने के बाद हमने 5 step 5 बिंडूओं का हमने प्लान बनाया है कि हम आने वाले दिनों में दिल्ली में करोना को कैसे नियंतरित करेंगे इसमें यह एक तरह से 5 T है 5 T प्लान है पहला T है टेस्टिंग हमने यह देखा कि जिन जिन देशों ने टेस्टिंग नहीं की वो जब करोना फैल गया तो उसको करोना को नियंतरित नहीं कर पाए अगर आप टेस्टिंग ही नहीं करेंगे आपको पता ही नहीं चलेगा कि कहां कहां किस किस घर में करोना फैला हुआ है और अगर आप टेस्टिंग नहीं करेंगे और करोना फैलता गया नीचे एक आदमी दूसरे को दूसरा तीसरे को और इस तरह से ये चारो तरफ फैल जाएगा हम South Korea का example देखते हैं कि South Korea ने किस तरह से बहुत बड़े स्थर के उपर टेस्टिंग करकर के टेस्टिंग करकर के उन्होंने एक एक आदमी को identify किया कि इसको करोना है इसको इसका इलाज कराओ इसको करोना है इसको quarantine कर दो उन्होंने एक एक को identify किया ताकि वो दूसरे लोगों को संक्रमित ना कर सके अगर हम टेस्टिंग नहीं करेंगे हमें पता ही नहीं चलेगा कि कौन संक्रमित हो गया कौन infect हो गया और कौन infect नहीं हुआ इसको अब हम बहुत बड़े स्थर के उपर साउथ कोरिया के तरह करने जा रहे है रैपिट टेस्ट आने के बाद जो जो हमारे hot spots हैं जहां हमें लगता है कि करोना के patient थोड़े से ज़्यादा निकले जैसे मर्कज में निकले मर्कज के आसपास का जो जो निजाम훈िदीन का area है उस तرह से दर्दी में दिल शाद गार्डन में थोड़े से जाता निकले थे उस तरह से जितने हमारे ऐसे areas हैं उन areas के अंदर हम रैपिड टेस्ट को जाता इस्तेमाल करके कि महां पर random test कराएंगे ताकि हमें पता चल सके कि करोना कहीं महां ज्यादा फैल तो नहीं रहा और हमें पता ही ना चले तो rapid test को इस्तिमाल किया जाएगा और जो detailed test होते हैं उनको भी इस्तिमाल किया जाएगा दूसरा हमारा T है दूसरी बिंदू है tracing हमने पता कर लिया कि ये आदमी करोना positive है अब ये व्यक्ति किस किस से मिला 14 दिन में किस किस से मिला उनको सब को identify करते हैं हमारी टीम बहुत efficient टीम है हमारे अफसरों की doctors की वो identify करती है और उन सब लोगों को self quarantine में डाल दिया जाता है उ tracing अभी तक दिल्ली के अंदर बहुत अच्छे स्थर के उपर चल रही है अब हमने police की मदद भी लेनी चालो की है एक आदमी positive निकला उसने हमें बताया जी पिछले 14 दिन के अंदर में इन 100 लोगों से मिला था हमने उन 100 लोगों को कहा कि भी आप self quarantine में घर में 14 दिन रहोगे अब वो 14 दिन घर में रह रहे हैं की नहीं रह रहे हैं इसके लिए हम police की मदद लेते हैं पुलिस को हमने अभी तक 27702 लोगों के phone number दी हैं ये पता करने के लिए कि वो जो self quarantine वाले हैं वो घर में रह रहे हैं की नहीं रह रहे हैं उनके phone से पता चल जाता है कि phone का movement तो नही अबर आज हम police को देने वाले हैं कि मरकज के अंदर जितने लोग थे वो कहीं आसपास बाहर के area में तो नहीं घूमे थे अगर वो बाहर के area में घूमे थे और वो कहां कहां गए थे वो पता चलेगा तो उन areas को seal कर दिया जाएगा तो tracing के basis पे हम self quarantine करेंगे sealing करेंगे और monitoring करेंगे कि लोग self quarantine follow कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हमारा तीसरा T है treatment जो बिमार हो जाता है फिर उसका इलाज कराना हम है अभी तक दिल्ली में लगबग 525 टोटल कोरोना के positive case आये हैं हमने इस time already लगबग 3,000 beds की क्षमता तयार कर लिया है LNJP hospital हमने पूरी तरह से कोरोना hospital declare कर दिया है अब वहाँ पे कोई इलाज नहीं हो रहा है देड़ हजार बेड़ वहाँ पे हैं वहाँ पे केवल और केवल कोरोना वालों का इलाज होगा GB Pant hospital में 500 बेड़ हैं उसको हमने कोरोना hospital declare कर दिया वहाँ पे अब किसी का इलाज नहीं हो रहा है राजीव गंदी सुपर स्पेशलिटी hospital में साड़े 400 बेड़ हैं उसको हमने पूरी तरह से कोरोना hospital declare कर दिया वहाँ पे अब किसी का इलाज नहीं हो रहा है तो इस तरह से 2450 बेड़ सरकारी क्षित्र में हैं और 400 बेड़ हमने private hospitals के अंदर कोविड डिक्लेर कर दिया हैं आज दिल्ले में 525 patients हैं 3950 बेड़ हमारे कोरोना के लिए अलग से year mark कर दिये गए तो लगबग अगर 3000 तक patients होते हैं तो हम आपस hospitals के अंदर beds हैं 3,000 cross कर जाता है तो हम GTV hospital को पूरी तरह से कोरोना डिक्लेर कर देंगे GTV में हमारे पास 1500 बेड़ हैं तो 4500 बेड़ हो जाएंगे इस तरह से हमने planning किया है कि 3000 patient होंगे तो क्या होगा 4000 patient होंगे तो क्या होगा 5000 patient होंगे तो क्या होगा 6000 patient होंगे तो किसको take over करेंगे इस तरह से 30,000 active patients अगर दिल्ली में 30,000 patients हो जाते हैं active patients treat कियो वे नहीं कई लोग ऐसे हैं जो कि hospital में आए इलाज हो गया ठीक हो गए और घर चले गए वो नहीं 30,000 active patients जब दिल्ली में अगर होंगे उसकी हमने पूरी तयारी किये तो ये treatment है तीसरा टी treatment है चौथा टी हमारा है teamwork ये कोरोना को अखेले कोई नहीं ठीक कर सकता कोई कोई अगर ये सोचे कि मैं अखेला कोरोना को ठीक कर दू वो नहीं हो सकता ये teamwork पे जब तक हम काम नहीं करेंगे टीम की तरह और मुझे बड़ी खुशी है कि आज सारी सरकारें एक टीम की तरह काम कर रही है राजनीती से उपर उठके सारी सरकारें केंदर सरकार राज्य सरकारें सारी एजिंसी सब एक टीम की तरह काम कर रही है और मुझे बहुत खुशी है कि हम सब मिलके एक टीम की तर तो अपने सारे सरकारों को और सारे देश के लोगों को एक परिवार की तरह एक जुट होकर एक टीम की तरह काम करना पड़ेगा और सारे राज्य सरकारों को हमें आपस में एक दूसरे से सीखना भी है मैं मुझेजे भड़ी खुशी होती है मैं देखता हूँ कि तमिलाडों में यह होगया महराश्टर के अंदर ही होगया केरेला में यह हो गया पष्चिम्यमंगाल में राजस्टान में यह होगया मद्यप बचाना हैं. वो हमारे सबसे बड़े सिपाही हैं. हो हमारी इस टीम का सबसे उनके परिवार का हमें ख्याल रखना है. कहीं-कहीं मैं देखता हूं कि डॉक्टर्ज के साथ उनके पड़ोशियों का, उनके कॉलोनी वालों का, उनने कहा की आपको तो कोरोना हो गया होगा आप कॉलोनी में मत गुसी यह सही नहीं है यह बिलकुल गलत है इसको परदाश्ट नहीं किया जाएगा सबसे important इस कड़ी का हिस्सा हमारे doctors हैं और हमारे देश के लोग हम सब लोगों को इस वक्त lockdown के वक्त एक अनुशासित तोर पे अपने घर में रहना है social distancing का follow करना है और पांचवाँ T है tracking and monitoring मैंने इतनी सारी बाते तो बोल दी लेकिन इन सब बातों को monitor करना उसको track करना की चीज़ें सही चल रही है इसके जम्मेदारी मेरी है दिल्ली के अंदर 24 घंटे moment to moment track करना कि जो पूरा हमने प्लान बनाया वो प्लान उसके हिसाब से चल रहा है इसकी जम्मेदारी मेरी है वो 24 घंटे मैं tracking कर रहा हूँ मैं monitor कर रहा हूँ और मैं इसके उपर नज़र रखूँगा मुझे पूरी उम्मीद है कि अगर हम करोना से तीन कदम आगे रहेंगे तो हम करोना की इस लड़ाई को मिलके जीत पाएंगे तीम की तरह जीत पाएंगे बहुत बहुत शुक्रियों कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो सक्था जीत पाएंगे